जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, जिसका भी, जिस स्टूडेंट का अगर पेपर मान लो जो छूट जाता है, ठीक है, अगर किसी का पेपर छूट गया है, किसी सब्जेक्ट में अगर कोई फेल हो जा रहा है, ठीक है, किसी सब्जेक्ट में फेल हो जा रहा है, अगर किसी सब्जेक्ट में अगर कम नंबर बन रहा है, ठीक है, कम नंबर बन रहा है, तो अगर मान लीजिए 20 से 25 नंबर मिल रहा है, वो अगर किसी सब्जेक्ट में फेल हो जा रहा है तो कैसे पास हो, ठीक है। यहाँ पे एक अपडेट यहाँ पे जारी किया गया था यूपी बोर्ड द्वारा, यहाँ पे यूपी यूपी बोर्ड द्वारा एक अपडेट जारी किया गया था जो मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यूपी बोर्ड यूपी बोर्ड student के पास होने के नए नियम एक नज़र जरूर डालें, ठीक है। यहाँ पे एक अपडेट जारी किया था जो हर एक स्टूडेंट को नहीं पता है, हर एक स्टूडेंट को नहीं पता है ना, तो ये सब चीज़ें टीचर को पता होता है, टीचर को भी नहीं पता होता है, ठीक है। ये 2018 में ये लागू किया गया था। मैं चलिए मैं आपको पढ़ता हूँ। यूपी बोर्ड ने दो वर्ष पूर्व हाई स्कूल और इंटर बोर्ड परीक्षा पास होने के नियमों में बदलाव किए थे, मगर आज भी कई विद्यार्थी ही नहीं शिक्षक भी इन नियमों के अनजान हैं। ऐसे में रोजाना तमाम विद्यार्थी उत्तीर्ण होने के नियमों जानकारी लेने के लिए विभाग का चक्कर काट रहे हैं, ठीक है भाई। विभाग का जो विभाग है वहाँ पे चक्कर काट रहे हैं, इनको ये नियम पता नहीं है कैसे, अगर मान लीजिए किसी सब्जेक्ट में फेल हो जा रहे हैं तो कैसे पास हो, अगर कम सब्जेक्ट में कम नंबर बन रहा है तो कैसे पास हो, अच्छा अच्छा खासा परसेंटेज बना सकते हैं। अगर मान लीजिए किसी सब्जेक्ट में फेल हो जा रहा है तो कैसे पास हो। यहाँ पे मान लीजिए कि आपका किसी सब्जेक्ट में छूट जा रहा है तो कैसे पास हो, सब पूरा यहाँ पे जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, ठीक है भाई, क्योंकि ये आपके लाइफ के रिलेटेड है, आपके लाइफ के रिलेटेड है। ये आपका हाई स्कूल जो इंटर होता है आपकी ज़िंदगी है भाई, इसी से आपका, आप कोई भी फार्म भरेंगे तो इसी से मार्कशीट के हिसाब से सब कुछ काम होता है। तो आप लोग इस वीडियो को दो मिनट का वीडियो है देख लीजिएगा। नए नियम के मुताबिक इंटर और हाई स्कूल के किसी एक विषय में फेल होने पर, ठीक है, किसी एक विषय में फेल होने पर क्या होगा, होने पर भी परीक्षार्थी उत्तीर्ण हो सकता है। पेपर खराब होने पर भी किसी एक विषय में अनुपस्थित रहे विद्यार्थी नए नियमों की जानकारी लेने के भवन पहुंच रहे हैं। कई परीक्षार्थी को तो यह भी पता नहीं कि उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम प्रतिशत कितना होना चाहिए। कुछ स्टूडेंट को ये भी नहीं पता होता कि पास होने के लिए कितना परसेंटेज चाहिए, कितना परसेंटेज चाहिए ये भी नहीं पता होता। अब यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, मैं यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे चलता हूँ। यहाँ पे बोर्ड ने बोर्ड ने हाई स्कूल में उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम 33 मार्क्स, ठीक है, अगर आप हाई स्कूल के एक छात्र हैं तो आपको क्या करना है, हाई स्कूल में है तो आपका न्यूनतम 33 मार्क आपको चाहिए, ठीक है, 33% चाहिए। और अगर आप हाई स्कूल इंटर के छात्र हैं तो आपको यहाँ पे 35% चाहिए, ठीक है, 35% चाहिए। और अगर 35% चाहिए निर्धारित है, सभी विषयों में उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम प्रतिशत लाना अनिवार्य है। हाई स्कूल में छह विषय होते हैं। यूपी बोर्ड के नियमों के अनुसार यदि कोई परीक्षार्थी परीक्षार्थी पांच विषयों में पास है और किसी एक विषय में फेल होता है या फिर एक विषय के पेपर में अनुपस्थित रहता है तो उसे पास माना जाएगा। मान लीजिए कोई स्टूडेंट है, अगर वो छः सब्जेक्ट, अगर High school का छात्र है, ठीक है, High school का छात्र है, अगर High school का छात्र है, अगर वो छः सब्जेक्ट पेपर देता है, ठीक है, छः सब्जेक्ट होता है, अगर पांच सब्जेक्ट में पास है, ठीक है, तो उसे फेल नहीं किया जाएगा, उसे फेल नहीं किया जाएगा, बल्कि उसको पास कर दिया जाएगा, ठीक है, उसे पास कर दिया जाएगा। 2000 यहाँ पे दो साल पहले एक नियम आया था जो हर एक स्टूडेंट को नहीं पता होता है, वो क्या करता है, फिर से एडमिशन करवा लेता है, जिसके वजह से उसका एक साल पूरा बर्बाद हो जाता है। तो आप लोग साल बर्बाद मत कीजिए, मैं आपको यहाँ पे तरीका बता रहा हूँ, तो आप लोग यहाँ पे वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, ठीक है। यहाँ पे लिखा गया है एक विषय में पेपर में अनु-, अनुपस्थित, पर आपको क्या करना है, पूरा छः का छः पेपर देना है। अगर आप एक सब्जेक्ट में फेल हो जाते हैं तो आपको पास कर दिया जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे यदि वह चाहे तो आपका इम्प्रूवमेंट का फार्म, ठीक है, कंपार्टमेंट का फार्म देकर भी पास हो सकता है, ठीक है। परीक्षार्थी High school में अगर दो परीक्षार्थी High school में दो विषयों में फेल हो जाता है तो उसे एक विषय का कंपार्टमेंट, ठीक है, अगर आपका दो सब्जेक्ट में अगर फेल हो जाते हैं तो एक सब्जेक्ट का कंपार्टमेंट फार्म, कंपार्टमेंट जो फार्म होता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपार्टमेंट फार्म, यहाँ पे लिखा गया है कंपार्टमेंट परीक्षा देने का अवसर मिलेगा, उत्तीर्ण होने के बाद उसे पास मार्कशीट दे दी जाएगी, भले वह, वह दूसरे विषय में फेल ही हो, ठीक है। अगर वो यहाँ पे अगर दो सब्जेक्ट में फेल हो रहा है तो एक कंपार्टमेंट का फार्म भर के पास हो सकता है, और अगर एक सब्जेक्ट में फेल है तो भी उसे पास माना जाएगा, ठीक है, पास माना जाएगा, उसे मार्कशीट जो है मार्कशीट, ठीक है, उसे मार्कशीट दे दिया जाएगा। अब यहाँ पे क्या आया है दूसरा अपडेट मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। इंटर के मुख्य मुख्य विषयों में दो दो पेपर होते हैं, जो इंटर के छात्र होते हैं उनका दो दो, एक पेपर का दो दो पार्ट होता है, दो दो विषय होता है, ठीक है। यदि परीक्षार्थी में एक पेपर में सत्ताईस अंक, एक ये इंपॉर्टेंट, ठीक है, आप लोग इसे बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा भाई, क्योंकि मैं आपको जो बता रहा हूँ ये आपके लाइफ के रिलेटेड है। मान लीजिए अगर इंटर का छात्र है और वो सत्ताईस नंबर पाया है दो सब्जेक्ट, क्योंकि एक सब्जेक्ट का दो पेपर देना पड़ता है, अगर एक सब्जेक्ट में सात सत्ताईस नंबर पाया है और एक सब्जेक्ट में अगर वो फेल है, ठीक है, तो उसे आठ नंबर, यहाँ पे देख सकते हैं दूसरे पेपर में अगर आठ नंबर ग्रेस, ग्रेस देकर पास कर दिया जाएगा, यहाँ पर आठ नंबर आपको देकर पास कर दिया जाएगा। अगर सत्ताईस है, ठीक है, आपका यहाँ पे सत्ताईस है, आठ नंबर आपको यहाँ पे देकर आपको पैंतीस नंबर हो जाएगा, आपको पास कर दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप ग्रेस अंक के साथ फे-, भी फेल होने की दशा में हो तो उसे फेल कर दिया जाएगा। अगर आप, ठीक है, अगर आठ नंबर देने के बाद भी आप फेल हो रहे हैं, यहाँ पे अगर सत्ताईस नंबर आप पा रहे हैं, आठ नंबर आपको दे दिया जा रहा है, फिर भी आपने पैंतीस नंबर अगर आपका हो जा रहा है, सता आठ नंबर देने के बाद अगर आप पास हो रहे हैं तो पास कर दिया जाएगा। अगर आप आठ नंबर देने के बाद भी आप फेल हो जा रहे हैं तो भी आप उसे फेल कर दिया जाएगा, ठीक है। पर आपको क्या करना है, सत्ताईस नंबर आपको ज़रूर लाना है। अगर उसके बाद आपको यहाँ पे आठ नंबर सरकार के द्वारा आपको यहाँ पे यूपी बोर्ड द्वारा दिया जाएगा। अगर आपका पैंतीस नंबर हो जाता है तो आपको यहाँ पे पास कर दिया जाएगा।
ठीक है, यहाँ पे लिखा भी गया है। तो जितना भी यहाँ पे जानकारी है मैं आपको आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से इस वीडियो को देख लेना, ठीक है। यहाँ पे कुछ इस तरीके से अपडेट आया था, तो कुछ स्टूडेंट का कमेंट आ रहा था भैया मैं फेल हो जाऊँगा, क्या करूँगा, फेल हो जाऊँगा, मेरा एक सब्जेक्ट छूट गया तो मर जाऊँगा, इस तरीके से कमेंट आ रहा था, जो कि मुझे लगा कि नहीं स्टूडेंट को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो इसका कुछ सॉल्यूशन लाया जाए। तो ये वीडियो देख सकते हैं, मैं साढ़े तीन बजे ये वीडियो को शूट कर रहा हूँ, साढ़े तीन बजे रात में वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो ये पूरा मैं जानकारी निकाला, फिर इसके बाद प्रॉपर समझा, मैं टीचर से, ये अपने टीचर से मैं बात की, तब जाके ये पूरा प्रॉपर तरीके से वीडियो मैं बना रहा हूँ, आपको समझा रहा हूँ। जो स्टूडेंट मेरा यहाँ पे फैमिली, यूट्यूब फैमिली है, मैं नहीं चाहता हूँ कि उसे प्रॉब्लम हो, किसी भी तरीके से प्रॉब्लम हो हाई स्कूल इंटर को लेकर, ठीक है भाई। तो आप लोग डरने की बात नहीं है भाई। अभी आपका कितना सब्जेक्ट है, पाँच सब्जेक्ट अब आपका बचा है, ठीक है। आपका एक ही सब्जेक्ट हिंदी का अगर गड़बड़ हुआ है तो आप लोग डरिए मत भाई, मैं पास कराने की जिम्मेदारी मैं लेता हूँ। सिर्फ अगर आपका अगर पांच सब्जेक्ट अगर बचा है तो आप लोग उसे जमकर मेहनत कीजिए और आप पास हो जाइए। अगर उसमें पास हो जाते हैं, अगर आपका यहाँ पे अगर मान लीजिए साठ साठ परसेंट बनता है, अगर साठ पैंसठ परसेंट बच जाता है पांच सब्जेक्ट में, ठीक है, अगर आप एक में सब्जेक्ट में कम नंबर पाए हैं तो आपको पास कर दिया जाएगा। आप अगर फिर भी सहमत नहीं है, अगर आप पास नहीं होना चाहते, आप अच्छा परसेंटेज लाना चाहते हैं, तो आप कंपार्टमेंट का फार्म भर के आप अच्छा खासा सत्तर पचहत्तर परसेंट ला सकते हैं, ठीक है भाई। अब इसके बाद अब यहाँ पे अगर इंटर वालों के लिए अगर सत्ताईस नंबर मान लीजिए पाते हैं किसी सब्जेक्ट में, आपको आठ नंबर यहाँ पे यूपी बोर्ड द्वारा दिया जाता है। अगर आपका पैंतीस नंबर हो जाता है तो वहाँ पे भी पास कर दिया जाएगा, ठीक है भाई। ये नियम कुछ लागू किए थे जो कि मैं आपको बता दिया, पूरा प्रॉपर तरीके से समझा दिया हूँ। तो आप लोग अपना स्टडी में जुट जाइए, क्योंकि मैं मेहनत करता हूँ भाई। मैं अभी देख सकते हैं यहाँ पे कितना बज रहा है, तीन बज के अट्ठाईस मिनट हो रहा है, फिर भी आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ जिससे कि आपको प्रॉब्लम ना हो। अपने सपनों को सफल बनाने के लिए भाई, अपने सपनों को सफल बनाने के लिए बातों से नहीं रातों से लड़ना पड़ता है। अपने सपनों को सफल बनाने के लिए बातों से नहीं रातों से लड़ना पड़ता है। उठो जागो, तब तक मत रुको जब तक आपको मंजिल प्राप्त ना हो जाए। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।